नवस्कार्द रश्रम्विद्र वती दीमा फरी एक और आपनू स्वागाच अती थे लेगों कारेकरम के जे कारेकरमा अभिशिष्ट व्यक्तित्व साथ आपनी मुलाकात करें वेचने वात हो करिये श्यांतरा आज आपनी साथे एक यू व्यक्तित्व के मनू नाम आपता आ सबसे पहले पूछना चाहूंगा कि बहुत सारे लोग डांस करते रहते हैं शादी में करते हैं, घर में करते हैं, स्कूल में करते हैं, कॉंपिटिशन में भी पार्टिस्पेट करते हैं डांसिंग फिल्ड में आना एक जमाने में कुछ ना करते थे, क्या करता है तो बहुत डांस करता है आज वही आर्ट वही टैलेंट में लोग केरियर बनाते हैं कितना स्कॉप है यह क्वेस्टिन बहुत ही इसका उत्तर है बहुत ही सिंपल है स्कॉप तबी भी था अभी भी है मार्केट थोड़ा और खुल गये हैं रिस्पेक्टिबिलिटी जो है जो सम्मान जो है जो डांस की साथ कहीं नहीं जुडा था वह इंडिया डांस के वाज़े से अब जूड गया है वह एक सम्मान का रिष़्ता जूड गया है उसके साथ Secondly, अब उनको पता चल गया है कि डांस करना सब के बस के बात है, लेकिन डांसर बनना सब के बस की बात नहीं है वो इस इंस्पा कियो और कैसे कैसे आई क्योंकि जैसे पहले ही बता है कि डांस करना शौक था, पैशन होगा लेकिन ये फिल्ड में आने के लिए किसी ने तो रिकरनाइस किया होगा कि ये स्टर्ण्स, ये अच्छा सवाल पुछा अपने, अच्छी मैं ने शिरुवाद की जब मैं छे साल का था तब मुझे किसी ने सिखाय नहीं था, सिर्फ ये नो मैं एक नहीं स्कूल में आया था, तब ही टीचर ने कहा कि कॉंपरेशन चल रहा है स्कूल में, विच्टुडेंस वन्स तो इस पारिसिपेट इन दान्स, तो मैंने अपना हाथ उपर कर लिया, अवस अवस अन एंतूजियस्टिक किड और फिर अब हाथ उपर किया लेकिन पतानी था क्या करूं क्या नहीं कर अगर अभी बोला है कि मैं पार्टिसपेट करना तो करना पड़ेगा और घर पे कोई हेल्प करने वाला कोई नहीं है, हम आठ बच्चे थे, आठ भाइबन, मैं सबसे यंगस था, लेकिन किसी का शौक में था डान्स या सिंगिंग में, तो और अगर मैं खहता भी तो माह ब लेकिन शायद वहाँ पर शायद बहुत लोगों को मुझे पसंद आया और मुझे फर्स प्राइस में थी, सेंट रिस हाई स्कूल बैंडर, बंबाह में थी, और उसके बाद मुझे बहुत सारा प्राजसाहन मिला तीचर्स के साथ, लेकिन वह सब यह कहता कि तुम तो सबसे अच्छे हो, सबसे अच्छे हो, लेकिन एक ऐसी व्यक्ती जो आई थी हमारे All Mumbai Dance Competition में, तो हम सब बच्चे स्कूल से स्कूल के दवारा बेजे गए थे, और मैं बहुत ही confident था कि मैं तो first आऊं गई, तो मैं गया और मैं participate किया, मैंने भाग भी लिया, यह 1980s की बात कर रहा और मुझे first prize मिला, first prize मिला, first prize मिला और first prize मिलने के बाद वो जो ओरत आई थी judge करने के लिए, वो actually Gujarati और Parsi लेडी थी और वो अमरीका में सीख कर आई थी, उनका husband को ट्रांसफिर वाता Bombay में, तो वो Bombay आई थी, और उस दारा उनको एक competition मिला, जहां पर उननों judge किया और म मैं वो इस competition में था तब मैं, मैं आठी में था तभी, 13 सार का था, और उनने मुझे का कि इधरा, तो मैं उसके पास गया, मैं तो थैंक्यू मैम, आपने मुझे first prize दिया, और बटा, एक बात कहना चाहूंगे, अगर आप सुन सकते हो तो, I said of course, he is saying my son, इंग्रेजी में कहता उसने, you are the best of the worst, तब मुझे इतना धक्का लगा था, कि मैं बदा कि, अरी यार, इसने ऐसे कैसे कह दिया, तो बहुत बुरा लगा, मैं सच है, क्या जूट है, वो भी मुझे नहीं पता, लेकि जस्ट दर्ध हुआ, कि शायद कहीं सच हो तो, तो मैंने का कि, आप ऐसा कहती क्यों है, तो मैंने का कि, यह जो सब बच्चे जो नाच रहे ना, आजकल, यहाँ पर किसी ने कोई प्रैक्टिस नहीं की है, ट्रेनिंग नहीं की है, कोई इस क्लास के लिए नहीं जाता, सब अपने मरजी से कर रहे हैं, हाथ पैर फेक रहे हैं, क्यूंकि उसमें रिदम है, टैलेंट है, उच्छा है, उसमें कागा कि मुझे, अब डेफिनिट्ली एक्टर बहुत बड़े हैं, क्या अफ़ाँ आचे, अच्छे, एक्टिंग करते हो, परफॉर्म करते हो, दिल से करते हो, तो दिल से मैंने किया जरूर, लेकिन वो टेक्निकली इतना खूबसूरत नह उसने कहा, उसने कहा कि अगर आपको सही माइनों में डान्स करना है, और इसको एक आठ फॉर्म के अवलेब लेना है, तो आप प्लीज मेरे क्लासे में आईए, और देखिये कैसे हम डान्स को सीखते हैं, और कितनी ट्रेइनिंग, कितनी शिद्दत लगती है, कितनी मेहनत कर पड़ती है, ताकि वह एक चीज जो हम करना चाहते हैं, वह परफेक्शन हो, वह भगवान स्वरूप हो, तो मैं ठीक है, मैं आओंगा जरूर, तो मैं गया, बहुत दूर था बंबई से, कि मैं सबर्ब में, छोटे शेहर में, मतलब बंबई में बहुत बड़ा शेहर है, औ मैंने अपने भाई को बहुत, बहुत बड़ा बाई को प्लीजिकर बहुको लेकर जाको, कि वह बहुत दूर था, था कि ट्रें प्लेस यह मैं बनना चाला हूँ तब मैंने वहाँ पर ठान लिया था मन ही मन में लेकिन वह confidence नहीं था क्योंकि डांस के साथ बहुत ही एक ऐसा एक fit था कि अगर आप डांसर हो तो मतला आपका दिमाग तेज नहीं है और स्कूल में पर सबसे में स्टॉडिस में बहुत फर्स, सकंद, थर्ड या प्राइज लिते था यॉझन एक वाःस था था स्टॉडिस था तो पढ़ाई में तेज था और मुझ में आपने पस बहुत गुरूड था कि मैं आप पढ़ाई में अच्छा हूँ क्योंकि कहीं वह सोचे कि मेरे पास दिमाग ही नहीं है, मैं अपने इगों में के ट्रेंट सेट हो चुगा था कि जो पड़ाई में ठीक ठाक नहीं होते हैं, वही यह सब एक्टिविटेस में है, वह जमाना था था भी, अभी ऐसा कुछ नहीं है, आज आप देखो, सबसे सायन में बच्चे तो हर कुछ, हर चीज़े करते हैं, वह सिंगिंग में अच्छे हैं, कभी डांसिंग में कभी, आज स्मार्ट, आज कि पीडी निकली है, वह हमसे भी ज्यादा, मतलब तेज है, तो I would say that, वह जमाना कुछ अलग था तभी, उसकी सोच अलग थी, और मैं भी अची तरह से सीखा उनसे, उन्होंने मुझे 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 मुफ्त में सिखाया कि मेरे पास पैसे नहीं थे, और लेकिन उन्होंने मुझे कुछ चीज मुफ्त नहीं दी, उन्होंने कि मैं मुफ्त चीज में मानती नहीं हूँ, क्योंकि फिर उसका कोई वैल्यू नहीं होत और मैं यह सब कुछ कर लूँगा, क्यूंकि वह बहुत ही गंदा था, government hall था, sorry, बहुत ही गंदा government hall था वो, बहुत ही धूल, मिट्टी सब थी, उसको साफ करना, क्यूंकि उसको बहुत ही साफ चेह था, तो जाड़ू पुचा मारना, मुझे कोई इतराज नहीं था, मुझे स सपाई से बहुत शौक है, anyways, मुझे सब अच्छी, clean चीज़े बहुत पसंद है, तो मैंने अपने दिल से किया वो काम, और मुझे बहुत अच्छा लगा, और मुझे उसमें बहुत है, बस वो शायद, वो शायद कह सकते हो कि turning point जहां से आपने सही path कर लिया, turning point के बाद, आ नवी वात अने क्या प्रेणा दाई बाद, विरामत फरीकों सोगेच्छा अपनू कारेकों आती थी मा, टेरंसी, यू, यू सेट की, मैं बांदरा में करहता था, ने, मैं अंधेरी में रहता था, लेकिन हमारा स्कूल बांदरा में था, अंधेरी में एक आठ भाई बैनों वाला परिवार, आपने कहा कि, आपने मा का जिक्र किया, कि शायद मा उससे हो जाएगी, कि पढ़ाई में त्यान रहता हो, और एक वड़ आपने कहा कि, बैटा, शायद मुझे ड़ था कि ये कहेंगे, कि बैटा, ये तो अमीरों का शोक हम गरीबों के लिए ये परिए, एक डांस पर्फॉमंस देखते देखते टेरेंस जी की आखें के लिए उगए थी, जो पूर बच्चों के लिए जो पर्फॉम कर वह थे तब टेरेंस जी को वो अपने पूरान दीन याद आ गय थे, कि जहां अमीर बच्चे अपना खाना जरूर आपने वो शो देखा, हाँ वो सचाही है, मैं हम गरीब थे, लेकिन मेरी माँ के पास बहुत गरूर था, कि वो और शायद वो शायद आउड गमंड, प्राइड मेरे में भी था, कि मैं किसी को अपनी गरूर था, गरीब ही नहीं दिखाना चाहता हूँ, तो बहुत सारे जो मेरे दोस्ते, वो नहीं जांदे थे, कि मैं 200 स्क्राइफीट के घर में रहता हूँ, मेरे पास 8 भाइबेन है, मेरा बाप मजदूर है, और वो बिजनसमें नहीं है, और मेरे सब दोस्ते वो बहुत बहुत अमीर और मुझे शर्म आते थी कहने के लिए कि मैं गरीब हूँ, और मेरा जो बातरूम और टोइलेट भी है वो बाहर है, तो एक ऐसा वक्त आया भी था कि हमारे पास खाने के लिए बहुत, मतलब सब चीज बढ़ जाती थी, कि हम 8 बच्चे थे, हम 8 भाइबेन थे, और मेरी अपने आपको भूका रखके हमें खाना खिलाया है, कभी-कभी जब डाडी का स्ट्राइक हुआ है तो, और एक वक्त ऐसा भी आदा था कि जब हमारे पास टिफिन नहीं हुआ करता था, और हमें कभी टिफिन की आदत नहीं दी गई थी, और मुझ में बहुत घमन था कि मैं किसी को अपनी गरीबी नहीं बताऊंगा, तो मैंने अपने टीचर को हमारे पास एक गरीब बच्चे के लिए एक मील सर्विस हुआ करती थी, मतलब जो गरीब बच्चे हैं वो उनको रिसरेस में एक वड़ा पाऊं और दूद मिलता था, लेकिन उसके लिए लाइन में भूख भूख है, और कई ऐसे दिन थे, जहां पर मुझे मजबूरन ना चाहते हुए भी, क्योंकि मेरे भूख इतनी जादा थी, मैं रुकता था कि वो रिसरेस का बेल कप खतम होता कि सब बच्चे अंदर जाए, और क्योंकि मैं मॉनिटर हुआ करता था, तो मुझे सौलि आप खाया क्योंकि मुझे बहुत भूख लगी थी, और वो ये दिन मुझे याद है, आप ज्यादा तर मा का जिक्र करते हैं, नहीं मेरे मेरे पिटाजी का भी बहुत बड़ा सयोग रहा है, उन्हेंने बहुत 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 मनत किया, डबल डबल शिप्स किया है, मजदू रबर फैक्टरी में फायर स्टोन हुआ करता था, अभी वो मोदी स्टोन बन गया, और ममी जो थी, वो एक मिसाल थी हमारे लिए, वो काफी अटूद था उनका विश्वास, अपने खुदा के उपर, हमने, हमें बहुत सारी चीज़े नहीं दी गए थी, लेकिन हमारे उसू अब काफी पक्के थे, और ममी को देखकर, डाडी को देखकर, दोनों को देखकर, मेरे डाडी जो थे, वो हर वक्त, अभी भी कह रहते हैं, जब में बढ़े के लिए, तो बढ़ा बिटा, अपने लिए तो सब जोग जीते हैं, लेकिन कुछ दूसरों के लिए भी जीना, य मेरे प्र Corps थे, मेरे माँ, हर वक्त, उक चुछ देती ही थी, हमने देखा है कि यह हमने खुद देखा है, उन्हें बोला नहीं है, लेकिन करके दिखाए है, और शायद कहीं-न कहीं, हमAut में भी वो आ गया अपने जहान में की, हमें दूसरों के लिए कर दिखे, आपने अपन एप्त में टीचर ने रेकिनाइस किया कि अच्छा डांस कर सकता है और फर्स्ट इन वर्स्ट ऐसे बोला था वोटेवर लेकिन फर्स्ट नमबर तो दिया था कहीं लगा था कि हीरा है पॉलिश करना है अपने आप कीमत बढ़ेगी इसकी सही माइने में सही माइने में ब्रेक कब बिला था उसकी बात करेंगे इस ब्रेक के बात दर्श्रक दो समय था हो कि वीरामनों अंतीम पड़ाओं मां अंगत वातो अंतरंग वातो अतीथी मां टेरंसे जाद है विरामाद फर्यकाव सौलेश आपनों गारेग्राम आतीदी माटेरंसी आप ब्रेक से पहले हम कुछ पूछ रहे था आप से कि एक्ट में टीचर ने तो रेकलने इस कर लिया था लेकिन सही माइने में क्योंकि यह कि यह कोई ऐसी चीज नहीं थी कि order कर लिया, switch दबा दिया, फटाब दे के light हो गले यह तो था नहीं आपको एक turning point में पाथ मिला था लेकिन मन्जिल दूर थी वो सही पहली वाली मन्जिल जो है वो कहां मिली जिसमें name, fame, सब कुछ मिला जहां दुनिया ने पहचाना कि यह स कि इस मौस एक आर्टिस्ट है, जो भी इस फिल्ड में धमागा मचाना हुआ है I think मेरा पहला interview एक afternoon newspaper में आया था मैं एक show कर रहा था विछका नाम है Center Stage और वो एक modern dance production था और उस वहाँ पर मैंने एक reporter को कई reporters को बुलाया था और उनने पहली बार मेरा show देखा और मेरे बारे में बात किया और मुझे एक बड़े almost a full page article दिया मेरे बारे में और कि क्या मैं होने वाला हूँ और क्या वो सोचते हैं मेरे dance के बारे में उसके बाद बहुत सारे ऐसे points आये जैसे मैंने fitness में अपना ध्यान दिया तो मैं सबसे Bombay का सबसे number one trainer बना और Bombay Times में एक article आय था कि वुआ the topmost trainers in Bombay and the number one was Terrence Lewis और इसका किथा मुझे मिला बहुत जब मैं I think I was only 20-21 और उसके बाद क्यूंकि मैं महातुरी को ट्रेन कर रहा था, वस ट्रेनिंन गौरी, वस ट्रेनिंग रूरी, वस ट्रेनिंग यह लॉड़ फिर्स वाइव अवाइविवोड उसके बाद एक ऐसा एक मोड आया जिस विस फिल्म्स लगान में एक छोटा सा सीन था विच विच बॉल्रूम नान सीक्वेंस और रीना दत्ता जो आमिर जी की वाइफ रह चुकी है वो तभी प्रोडूसर थी और उन्हें मुझे अप्रोच किया वो मेरी स्टूडिन थी और मुझेट किया वो आप यह कर सकते हों मैं ना चाहते वह में लिख पर पाकृत आशेट करते हूं कि उसक्ति इस पहित अे वी पर भी तो आप शेख कर सकते हो जो अर भी पित्थरे है तो अ मुझे असी उसे सती इसा हुड उन्हें है achu बीसर आन्स को नही जानता था और मैं 15 फिर्मे की नाच की allí, वहांपे मुझे बहुत क्रिटिकली राम कुपार बहुत कि नाच्छ, जो अंत्रमाले के ऐसाहा। मुझे बहुत नाम मिला है लोगों थे क्रिटिक लिए मुझे क्रिज नाम मिला है। पिर एक ऐसा मोड आया जहां पर मैं बहुत सारे शोग्स करने लगा मेरी कंपनी बनी मैंने एक कंपनी खोली और मैंने एक Free Dance Scholarship की स्थाफ़ना की जहां पर मैं तैलेंटेट बच्चों को free सिखाता था जो बहुत ही बहुत ही तैलेंटेट थे हैं वहां से मैंने बहुत साहँ लोगों को अपने साहँ रख लिया, और एक कंपनी बनाई आर वह इन बवहू कंपनी हम बहुत करने लगें कामीं महां पर उसक्सस मुझे बहुत मुझे भये प्रिणजी , फिल्मों से परहस क्यो ? तो आफे नहीं मुझे पसंट नीता है, क्यों? वेल… ऐसा निये कि फिल्म्स एक पसंट चीज़ है क्या वहाँ पे syndicate होने की वजह से नहीं जाना चाहते हो? यह जो यह मेरा ब्लंट क्वेशन है मैं चाहता हूँ कि ब्लंट आंसर भी मिले क्या syndicate है एक talented आदमी खास करके जिस तरह से अपने बता है कि जिन्स में एक गुरूर वाला आदमी जो कभी किसी के सामने हाथ फैलाना नहीं चाहता तो Mr. A, Mr. B, Mr. C, Mr. D कि इसकी जो syndicate चलती है अगर मुझे जाना है इस्टाबलीश होना है तो मुझे किसी ना किसी ग्रूप में जाना पड़ेगा I think shahad कही ना कहीं आप correct है मैं सोचता हूँ कि मेरा काम मेरी लिए मेरी सिफारिश करनी चाहिए मैं जाकर किसी के हाथ पैर पकड़ लूँ कोई बात नहीं अगर मुझे पकड़ना है तो पकड़ लूँ मुझे लगता है कि अगर मैं काबल नहीं हूँ तो मेरा क्या हक्पनत हूँ काम लेना लेकिन मुझे यह भी पता है कि इंडस्टरी वर्क्स वर्क्स वरी डिफरेंटली वह शायद अभी चेंज हो रही है ऐसा नहीं कि उन्ली सिंडिकेट्स वर्क करते हैं कैंप जो बोलते हैं कैंप्स एग्जिस्ट है आज कल एक सटन कैंप में रहो किसी के दो काम दे रहे हैं ऐसी बात नहीं है लेकिन उनको कॉन्टाक करना और उनके साथ वो एक कनेक्शन बनाना वो शायद वक्त लएगा इस जस्टाट मैं समझता हूं कि मेरा कोई अभी वो भी बात नहीं रही कि ओ सिंडिकेट है तो पीपल नो मी जानते है मेरा काम को जानते है औ और जब डिरेक्टर कहते हैं कि आपको ऐससा करना है तो मैं इसमें कोई खास बात नहीं है मेरी यह शायद दस अधर कोरियोग्रफर्स भी कर सकते हैं जरूर करूंगा कि वो ऐसा प्रोजेक्ट या ऐसा कुछ ऐसा मिला नहीं है जो मैं सोचों कि यार अगर मैं यह करूंगा कोई और नहीं शायद कर सकता इस समय शायद इन फ्यूचर में भी बट इस समय कोई और नहीं कर सकते हैं इस से अच्छा कोई नहीं कर सकता इस समय और इसमें मेरा दिल है, जिसमें मेरा दिल भी होना चाहिए और जिसके दिरेक्टर के साथ एक ट्यूनिंग, अगर अगर बन जाए और हो जाए तो, you know, I'm open to it at this moment मैं कहूंगा कि DID ने मुझे बहुत स्पोयल किया है, मुझे अच्छा इच्छा डांसर्स देकर, मुझे इतना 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 खराब कर दिया है, कि मैं ऐसी मतलब आओ सेट पर और नाचो और चार लडिकों के साथ में कम या जादा कपने में लगा कर उनको चिपका दो और क् के साथ को खेलो और अच्छे सेट लाइटिंग या लोकेशन पर जाओ, क्योंकि यह सब अभी मुझे लगता है कि यह तो कोई भी कर सकता है यार, लेकिन D.I.D. का जो लेवल जो हमने मैंटेन के है और वो भी only because of the contestants, जो महनत उनोंने की है, और जो महनत के साथ हमें वो इंस को ऐसे बच्चे आपके पास आए, ऐसे ही टेरेंस जी खुद अपने आपको सही में पॉलिशिंग के लिए हिंदूस्तान के कोई भी डान्स टीचर, डान्स डारेक्टर, कोरियोग्राफर को सलाम नहीं करते, खुद बोलते है कि मुझे सही में पॉलिश हुआ, या तो है अपरोड में, उनका जो महनत तो क्या-क्या हिंदूस्तान अगर कंपेर कर उनके साथ कैसे करेंगे, वक्त बहुत कब है, कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, क्या है कि जो स्टाइल मैं सीख रहूं, केंटेंपरी डान्स, यहां पर फॉस्ट अपॉल वो फोकस नहीं है, सेकंड इक गुरु शिष्य के रलेशन्शिप इनन फ्राइशन्षिक ट्रॉंग है कि अनलेस वो शिष्य गुरु के साथ मतलब बंद ना जाये जिंदगी बड़ तक कोई सिखाने के लिए तयार नहीं है, अगर वो कहते है कि नहीं, आप मेरे साथ रहो, क्योंकि मुझ इतना वक्त लगेगा आपको सीखने, उसमें मैं मानता हूँ, लेकिन अगर वो बंदिशें के तयार करना चाहते हैं, then that's where I feel it, that's where the relationship only is wrong. abroad में जो हो, महाँ पर वो जो level है, of awareness, secondly, वो जो जब वो इस art form में जाते हैं, वो अपने पैसों के लिए नहीं करते हैं, वो करते हैं because they really love it, उनका वो passion है, और उनको जो companies है, जो countries है, वो उनको बहुत support करते हैं art form के लिए, बहुत सरा support दिया जाता है, हमारी जो country है, वो काफी गरीब है and many things, हमारे पास बहुत सरे ऐसे मुद्दे हैं, जो जादा important है dance से भी, तो मैं समझ सकता हूँ कि क्यों government को support नहीं करती, वहाँ पर वो सब issues नहीं है, गरीब ही नहीं है, unemployment नहीं है, तो वहाँ पर अगर आपका मन लगे कि मुझे dancer बनना है, तो आपको पूरा support मिल अगर आप टीवी शो पर ना भी आए, आप फेमस ना भी हो, लेकिन अगर आप में वह बात है, अगर आप बनना चाहते है dancer, गवर्मेंट सपोर्ट करते है, जब तक कि आप वह लेवल तक ना पहुंचे, तो उस refinement, वह polishing जरूर वहाँ पर ज्यादा ध्यान जाता है, क्यों आपका एक ड्रीम है कि एक डांस इनिवर्सिटी, एक पूरा बिल्डिंग, जो आपने भी एक शोमी भी आपने बताया था कि मैं चाहता हूं कि बड़ी सी एक इमारत हो, क्या-क्या है वह ट्रीम पर एक फिसे इमारत हो, जिस तरह से वह मैनत करते हैं, और जिस तरह से उनकी capabilities है, flexibility है, strength है, ताकत है, और जिस शिदत के साथ वह एक डांस को पेश करते हैं, मैं मतलब, मेरी मतलब पुरी दुनिया जो थी वह बदल गए है, यह चीज मुझे चाहिए इंडिया में, तो वह ड्रीम मैंने 12 साल पहले, 14 साल पहले देखी थी, जब मैं अमेरिका गया, फिर स्टूडियोज है, wooden floor है, mirrors, air condition, cafeteria है, library है, dance की library, you know, video library है, जहापे आप जो भी बड़े-बड़े directors है, choreographers है, उनके काम देख सकते हैं, research कर सकते हैं, ऐसा एक मोहाल चाहिए, college चाहिए मुझे, एक building चाहिए, ताकि मैं उन लोग जो सिफ dance के भक्त है, वह वहाँ पर आ सकते है और वो उसको एक आश्रम या, नॉर्मली नॉर्मली यह कहा जाता है कि जो भी नए नए innovative ideas है, वो गुजरात government के साथ, बहुत सारे बड़े-बड़े लोग करते हैं, so have you tried for that? मुझे पता है कि यहाँ पर बहुत सारा progress हो चुका है, और यह सिर्फ बात ही नहीं, मैं देख रहा हूं, और बहुत सारा ऐसे लोगों से मिला हूं, और कहा है कि गुजरात is today, one of the most advanced state, it's only because people are progressing, जिस तरह से जो ministers है, और जो system है, वो is very geared towards progress, and Gujaratis by nature, you know, अपने बीच में, फैमिली में, यह होगा कि मेरे पास यह वर बादे, but at the end of the day, the community is very together, and यह सबसे खास बात है, Gujaratis कि आपने अप्रोच किया, आपने अप्रोच किया, government से, I have not approached, मुझे पता भी नहीं है कि कैसे कहा, लेकिन सही वक्त पे मैं सोचता हूं कि ज जो मैसाया, जो फरिष्टे हैं, वो आएंगे, और मुझे कहेंगे कि प्लीज आप अप्लाइ कीजे, मैं अपनी तरफ से पुरी तयार हूं, मेरे पास वो पुरा प्रोजेक्ट तयार है, कितना टाइम लगेंगा, कितना वक्त लगेंगा, क्या वो डिजाइन होगा, कैसे हम उसको चलाएंगे, उस हद तक पेपर वर्क पर मेरा पूरा कॉंट्रिबूशन रहा है, लेकिन मैं कहां जाकर खटखटा हूं, अब तक मेरे वेबसाइट पर चालू होने वाली है, वहाँ पर भी हमने दर्खवास की, कि अगर लोगों को इसमें विश्वास है, और हम पर व सोचा है, कि सम्ताइम्स एक व्यक्ति इस बिल्डिंगा प्रोचेक्ट जो है, इस अट लिस्वाँ ट्वेंटी क्रॉज, बीस करोड इसको इखटा करना आसान बात नहीं है, लेकिन हमारी जो पूरी दुन्या की जो अबादी है, इस क्लोस तो अरॉन टेन बिलियन, टेन बि इस बिल्डिशन, टो वह वह बीस करोड बन सकता है, और हर एक आदमी वक्ति जो यह दस हागा रूपईज दे सकता है, तो वह पास एक घटा होगा एक ट्रस्ट में, क्योंकि हमारे पास एक ट्रस्ट है, और यह आप एक ट्रस्ट के साथ आप खिलवाद नहीं कर सकते है, व हमारा एक ट्रस्ट भी है जो which can give you a certificate and हर एक जो 10,000 का एक donation देगा उस पे वो जब इमारत बनेगी वहाँ पर एक brick रहेगा, एक एट रहेगी उस एट या पत्थर के पीछे आपका नाम रहेगा और वो सदा के लिए रहेगा उस बिल्डिंग पर दर्श्ट भी आती दीमा हादी खास बुलाकात टारेंस लुइस साथे निगा की दू ते परमाने एक वीचारो पोताना उंदा वीचारो उंदा वीचारो नी साथे साथे एक नोबल कैरेक्टर आप फिल्ड मा जेटला पन लोको आवा मागे छे चोकस पणे ते लोको माटे फरीमाने शोर्न एक्स अपीस अवाइक न्वाती भी साथे दैस को ढफ्षा नमस्कार थें गयर थेंख अलोटेंगे के लिचे अपैंगे